हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ भाग्यश्री। My kitchen food में आप सबका स्वागत है। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और नए videos की जानकारी के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। आज हम साउथ अफ्रीका की फेमस स्ट्रीट फूड करने वाले हैं, उसका नाम है Bunny Chow. Bunny Chow के इंग्रेडिएंट्स देखते हैं। पाँच सौ ग्राम बोनलेस चिकन, एक मीडियम साइज आलू छिलके कट कर लिया है। हमने यहाँ पर टू टाइप्स ब्रेड यूज़ किए हैं, एक ब्रेड लॉफ और दूसरा बंस। आपको जो भी पसंद आए वो यूज़ करें। तड़के के लिए तेज पत्ता, सूखी लाल मिर्च, हरी मिर्च, हरी इलायची, दालचीनी, दो प्याज और दो टमाटर कट करके लिए हैं। एक टमाटर की पेस्ट कर ली है। दो चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट। मसाले में हमने हल्दी, गरम मसाला और लाल मिर्च लिया है। पाँच छः टेबलस्पून तेल लिया है। कटा हुआ हरा धनिया, नमक और फ्राइड प्याज की पेस्ट। Bunny Chow के लिए हम पहले चिकन करी बनाएंगे, तो शुरू करते हैं चिकन करी बनाना। पैन हमने गरम कर लिया है, उसमें फाइव टेबलस्पून ऑयल लेंगे। ऑयल अच्छे से गर्म होने के बाद उसमें तेज़पत्ता डालेंगे, दालचीनी, हरी इलायची और एक लाल सूखी मिर्च और अच्छे से फ्राई करेंगे। अच्छे से फ्राई होने के बाद उसमें हमने कटा हुआ प्याज है वो डालकर अच्छे से गोल्डन कलर आने तक उसको फ्राई करना है। अभी अच्छा गोल्डन कलर आ गया है। इसमें अब हम अदरक लहसुन की पेस्ट डालेंगे, टमाटर की पेस्ट और अच्छे से फ्राई करेंगे। फिर इसमें बोनलेस चिकन ऐड करेंगे। आप यहाँ पे बोन वाला चिकन भी यूज़ कर सकते हैं। आप चिकन की जगह वेजिटेबल्स भी यूज़ कर सकते हैं। वेज नॉन वेज दोनों में भी Bunny Chow बन सकता है। फिर इसमें हल्दी, लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला पाउडर और दो हरी मिर्च डालकर मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करना है, मसाला भी सब चिकन को लगे। और इसको ढक के हमें तीन चार मिनट तक कुक करेंगे।
तीन चार मिनट के बाद ये अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर इसमें कटा हुआ टमाटर और नमक स्वाद अनुसार मिलाएंगे और जो फ्राइड प्याज की पेस्ट बनाई थी वो भी इसमें ऐड करेंगे और मिक्स करेंगे। इससे हमारी करी को थिकनेस आएगी। फिर इसमें अब कटा हुआ आलू और कटा हुआ धनिया पत्ता ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है। इसमें अब दो कप पानी डालकर पकाएंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको कवर करेंगे और हमें एक घंटे के लिए इसको पकाना है। एक घंटे के बाद हमारा चिकन की ग्रेवी रेडी हो गई है। आप देख सकते हैं चिकन की ग्रेवी हमारी रेडी है। अब हम गैस का फ्लेम बंद करते हैं। इसको अब बाउल में निकालेंगे। थोड़ा ठंडा हो रहा है तब तक हम two minutes food journey देखते हैं।
हाय नमस्कार, टू मिनट food journey में आपका स्वागत है। Bunny Chow ये एक South African fast food dish है जो ब्रेड के अंदर करी डालकर बनाते हैं। यह डिश नाइनटीन फोर्टी के दशक में पहली बार बनाई गई थी। एक कहानी यह है कि साउथ अफ्रीका के एक रेस्टोरेंट में इसे सबसे पहले बनाया था, जिसे बनिया जाति के लोग चलाते थे। आज हम साउथ अफ्रीका की टू मिनट food journey कर रहे हैं, जो Republic of South Africa R S A से भी जाना जाता है। साउथ अफ्रीका ये अफ्रीका के महाद्वीप के दक्षिण सिर पर बसने वाला देश है। ये Kruger National Park, Durban beach front और रॉबन आइलैंड के लिए फेमस है। साउथ अफ्रीका के तीन कैपिटल्स हैं, जो है केप टाउन, प्रेटोरिया और ब्लोमफोंटेन। इसकी पॉपुलेशन है सत्तावन मिलियन। करेंसी है South African rand. South Africa में ग्यारह ऑफिशियल लैंग्वेज है, उसमें से जुलू, इसी ऑक्सा और अफ्रीकन प्रमुख है। उनका कोई भी नेशनल फ्रूट नहीं है। रोबियोटी साउथ अफ्रीका के राष्ट्रीय पकवान में माना जाता है। यह डिश मसालेदार खीमा को एग के टॉपिंग में पकाकर बनाया जाता है। उनका ब्रेकफास्ट है टी और कॉफी, हॉट कुक्ड सीरियल्स जैसे कि पुतुपाट, ये एक मक्के की दलिया है जिसे दूध और शक्कर के साथ खाया जाता है। मेलिया ब्रेड ये कॉर्न ब्रेड है जो ब्रेकफास्ट के साथ लंच और डिनर में भी खाया जाता है। लंच में साउथ अफ्रीकन हार्टी मील करते हैं जिसमें बबुटुई, सी फूड और मटन वेजिटेबल्स और राइस के साथ खाया जाता है। बबुटुई ये साउथ अफ्रीकन पकवान में से एक है जो बीफ या लैम्ब और एप्पल से बनाते हैं। कॉर्न ऑन the cob ये फ्रेश कॉर्न बटर और चिली पाउडर से बनाते हैं। पाइनएप्पल शरबत ये उनके लंच और डिनर में लिया जाता है। उनका डेजर्ट है मिल्क टार्ट, ये एक पेस्ट्री है जो दालचीनी के पाउडर से बनाते हैं। मालवा पुडिंग ये एक रिच बटरी सिरप लादन केक है। कोएक्सिस्टर और कोकोनट आइस भी उनके डेजर्ट में खाया जाता है। ये है साउथ अफ्रीका के कुछ फेमस डिशेस। आपको इन्फॉर्मेशन कैसी लगी ये कमेंट्स में लिखिए और अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। बाय।
हमने जो दो टाइप के ब्रेड लिए थे आपको वो दिखाती हूँ। जो हमने ब्रेड लॉफ्ट लिया था उसको ऐसे साइड से रखे, बीच में से कट कर लेना है। बीच में से कट करके फिर उसका बीच वाला जो पार्ट है उसको हम निकालेंगे और वो बाद में खाने के लिए यूज़ करेंगे। और जो बन है उसको सर्कल शेप में कट करना है। इस तरह से बन को कट करना है। बीच वाले पार्ट को बाहर रखेंगे और वो खाने के लिए भी यूज़ करेंगे। इस तरह से हमारा ब्रेड लॉफ्ट और बन बनकर रेडी है। अब हम इसमें फिलिंग करेंगे। हमने जो चिकन की करी बनाई थी वो इसमें फिल करेंगे इस तरह से, और ब्रेड में भी फिल करेंगे। और इसको सैलेड के साथ सर्व करेंगे। वाह, बहुत ही यम्मी दिख रहा है। हम्म हमारा Bunny Chow रेडी है। बहुत ही अच्छा दिख रहा है, खाने का मन हो रहा है मेरा। आप भी घर पर बनाइए और इसके मज़े लीजिए।